दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और आज के वीडियो में हम बात करेंगे भारत और उनके पड़ोसी देश के लगे हुए सीमा के बारे में। हम बात करेंगे कि भारत के कौन से राज्य से कितने राज्य के सीमा लगे हुए हैं और कौन भारत के जो पड़ोसी देश है उनसे कितने राज्यों के भारतीय राज्यों के सीमा टच होते हैं। तो इस वीडियो में हम सभी कुछ को बहुत ही अच्छे तरीके से देखेंगे, तो वीडियो का अंत तक आप बने रहिएगा। और यहाँ से कम से कम एक या दो नंबर के क्वेश्चन भी बन सकते हैं। मिनिमम एक मार्क्स का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, या तो, या तो किसी दूसरे कंट्री से पूछ सकता है कि भारत के कितने राज्य टच होते हैं, या फिर भारत के किसी राज्य से पूछ सकता है कि कितने राज्यों की सीमा टच करती है, ठीक है ना। तो ये सब, ये जो टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ हम देख सकते हैं मैप है और यहाँ मैप में ही मैंने दर्शा दिया है कि भारत के कौन से राज्य कितने राज्यों की सीमा टच करते हैं, और यहाँ पे ये भी बताया गया है कि कौन सा राज्य कब गठन हुआ था, सभी कुछ को आपको बताया गया है इस मैप में, ठीक है। तो यहाँ देख लेते हैं हम। यहाँ देखिएगा, अगर हम लद्दाख के बारे में बात करें सबसे पहले, तो लद्दाख में केवल दो भारतीय राज्य टच करते हैं। कौन कौन सा? एक जम्मू कश्मीर, एक हिमाचल प्रदेश। और अगर हम देखें जम्मू कश्मीर को देखें, यहाँ पे जम्मू कश्मीर को देखें तो जम्मू कश्मीर को तीन भारतीय राज्य टच करते हैं। एक लद्दाख हो गया, एक हिमाचल प्रदेश हो गया, एक पंजाब का हिस्सा कुछ हो जाएगा। तीन भारतीय राज्य टच करते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर हम चले जाएं हिमाचल प्रदेश के ऊपर, तो हिमाचल प्रदेश में देखिएगा यहाँ पे हिमाचल प्रदेश है, छः भारतीय राज्य हिमाचल प्रदेश को टच करते हैं, जिसमें पंजाब हो जाएगा, लद्दाख, लद्दाख हो जाएगा, जम्मू कश्मीर तीन हो गया, उत्तराखंड चार पाँच, और यहाँ पे आप देखिएगा यहाँ पे नीचे से कोई एक और राज्य है यूपी, यूपी का भी बॉर्डर टच कर रहा है हिमाचल प्रदेश को, तो टोटल छः हो गया। उत्तराखंड के बारे में बात करें तो उत्तराखंड में टोटल तीन हो गया। उसके बाद हरियाणा के बारे में बात करें तो हरियाणा का भी छः हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे, आप देख लीजिएगा, मैंने सब बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ पे देख के मैंने यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है ना। राजस्थान के, राजस्थान को कितने राज्य टच करते हैं तो पाँच। कौन कौन से? पहला तो गुजरात दिख रहा है, मध्य प्रदेश दिख रहा है, हरियाणा दिख रहा है और यूपी वाला दिख रहा है और ये पंजाब भी दिख रहा है, ठीक है। पांच राज्य टच करते हैं राजस्थान को। दिल्ली देख सकते हैं, ये छोटा सा दिल्ली है, ठीक है ना, दिल्ली छोटा सा है। अगर हम बात करें यूपी के बारे में तो यूपी को कितने राज्य टच करते हैं? आठ स्टेट है, एक यूटी है और टोटल नौ हो जाएगा। यूटी में कौन? दिल्ली। दिल्ली को कितने राज्य टच करते हैं तो दो, हरियाणा हो गया और ये उत्तर प्रदेश भी हो गया, ठीक है, हरियाणा उत्तर प्रदेश भी हो जाएगा। उसके बाद मध्य प्रदेश को पांच भारतीय राज्य टच करते हैं, गुजरात को चार भारतीय राज्य टच करते हैं, झारखंड को पाँच, बिहार को तीन, बिहार को तीन, पश्चिम बंगाल को पाँच, मेघालय को एक, अरुणाचल प्रदेश को दो, असम को सात, नागालैंड को तीन, मणिपुर को तीन, मिजोरम को तीन, त्रिपुरा को दो, ठीक है। ये सभी मैंने लिख दिया है यहाँ पे। उसके बाद देखिएगा छत्तीसगढ़ को देखिएगा सात भारतीय राज्य टच करते हैं, तो यूपी का पूछ सकता है या छत्तीसगढ़ का पूछ सकता है। महाराष्ट्र को भी सात, छः स्टेट हो गया, एक यूटी हो जाएगा दादर नागर हवेली। उसके बाद तेलंगाना को चार भारतीय राज्य टच करते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें आंध्र प्रदेश को, आंध्र प्रदेश को पांच भारतीय राज्य टच करते हैं, कर्नाटका को छः, गोवा को दो और ये तमिलनाडु को तीन। उसके बाद अगर हम बात करें केरल को, केरल को दो भारतीय राज्य टच करते हैं, ठीक है। तो लगभग सभी स्टेट का हमने देख लिया और कुछ और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट को देख सकते हैं। यहाँ पे 2019 में लद्दाख और जम्मू कश्मीर अलग हुए थे और ये एक यूटी बनाया गया था इन दोनों को अलग अलग। अब ये टोटल 28 राज्य हैं और ये आठ है यूटी है भारत में। दादर व नागर हवेली तथा दमन और दीव का विलय विलय संसद संसद ने लोकसभा में 27 नवंबर 2019 को, डेट याद रखिएगा 27 नवंबर 2019 तथा राज्यसभा में 3 दिसंबर 2019 को पारित दादर व नागर हवेली और दमन और दीव विधेयक 2019 के माध्यम से उपयुक्त के दोनों केंद्र शासित प्रदेशों का विलय कर दिया। यह पुनर्गठन 26 जनवरी 2020 से प्रभावी हुआ और अब एक केंद्र शासित प्रदेश का नाम है दादर व नागर हवेली और दमन और दीव होगा और इसकी राजधानी दमन होगी, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो आप देख लीजिएगा 26 जनवरी को इसको प्रभाव कर, मतलब प्रभावी रूप से लागू कर दिया गया था। चलिए अब एक बार हम फिर से देख लेते हैं, कोई भी स्टेट छूटा छूटा होगा तो इसमें कवर हो जाएगा, ठीक है ना। देखिएगा यूपी आठ, महाराष्ट्र सात, असम सात, छत्तीसगढ़ सात, तो सात वाले मैंने एक साथ रखे हैं, तो आप भी चाहे तो इससे नोट्स बना सकते हैं। एचपी छः, हरियाणा छः, छः वाले सब देख लेते हैं, और झारखंड छः, ठीक है ना। एचपी, हरियाणा, कर्नाटका और झारखंड, ये चार स्टेट छः भारतीय राज्यों को टच करते हैं। पांच वाले देखते हैं तो पांच वाले में तीन और आ जाएंगे, वेस्ट बंगाल, राजस्थान, अरुणाचल प्रदेश, ये पांच भारतीय स्टेट को टच करते हैं। उसके बाद एक एमपी भी है, एक एमपी भी है, ठीक है ना। फिर से वेस्ट बंगाल, राजस्थान, अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश और एमपी, ये चार ऐसे भारतीय स्टेट है जो कि पांच भारतीय राज्य को टच करते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे पंजाब, चार वाले, तो यहाँ पे सबसे पहले पे पंजाब है, गुजरात है, तेलंगाना है, उड़ीसा है, ये चार भारतीय स्टेट को टच करते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें आगे यहाँ पे देखिएगा, उसके बाद अगर हम बात करें जम्मू और कश्मीर, उत्तराखंड, तमिलनाडु, बिहार और मिजोरम, ये तीन भारतीय स्टेट को टच करते हैं। तीन भारतीय स्टेट को जम्मू कश्मीर, यूके, तमिलनाडु, बिहार और मिजोरम, तीन भारतीय स्टेट को टच करते हैं, ठीक है। आगे देखिएगा, आगे देखिएगा नागालैंड भी है, तीन भारतीय स्टेट को टच करने वाला, मणिपुर भी हो जाएगा, ये दोनों स्टेट भी हो जाएंगे, तो तीन स्टेट को टच करने वाला बहुत सारे स्टेट हो जाएंगे। फिर से देखते हैं नागालैंड और मणिपुर याद रखिएगा, और तीन वाले पीछे कितने थे देख लेते हैं हम, तीन वाले देखिएगा, दो नागालैंड और मणिपुर टोटल हो जाएंगे यहाँ पे सात। जम्मू कश्मीर यूके, यहाँ देखिएगा जम्मू कश्मीर यूके, उत्तराखंड, तमिलनाडु, बिहार, मिजोरम, नागालैंड और मणिपुर। नागालैंड और मणिपुर को मिला के सात भारतीय राज्य होते हैं जो कि तीन स्टेट को टच करते हैं, ठीक है। आगे आगे देखिएगा अगला दो स्टेट वाले भी काफ़ी स्टेट है यहाँ पे, दो स्टेट वाले दिख रहे होंगे आप लोग को, तो मैं दो वाले एक साथ करवाता हूँ। मणिपुर हो गया, लद्दाख दो, त्रिपुरा दो, अरुणाचल प्रदेश दो, गोवा दो, केरला दो, दिल्ली दो। तो ये सब कितने हो गए, दो स्टेट को टच करने वाले राज्य हो जाएंगे या यूटी हो जाएंगे। और सिक्किम जो ऐसा राज्य है जो कि केवल एक स्टेट को टच करता है, और ये भी पूछ सकता है कि सिक्किम किसको टच करता है, तो चलिए हम मैप में देखते हैं कि सिक्किम किसको टच करता है। तो यहाँ देखिएगा सिक्किम केवल ये स्टेट को टच करता है, और ये कौन सा स्टेट है, आ, सिक्किम। सिक्किम यहाँ पे ये पश्चिम बंगाल है। सिक्किम जो है पश्चिम बंगाल को ही टच करता है और किसी को भी टच नहीं करता है। तो सिक्किम का बॉर्डर केवल एक स्टेट के साथ है लगता है, ठीक है ना। तो हमने स्टेट को देख लिया, अब International Border को देखते हैं कि International Border में भारत कौन सा देश भारत के कितने स्टेट को टच करता है। देखिएगा International Border में यहाँ देखिएगा बांग्लादेश के बारे में बात करें तो पांच स्टेट को टच करता है। केवल यही क्वेश्चन बनता है कि बांग्लादेश कितने भारतीय स्टेट को टच करता है, तो पांच है, जिसमें वेस्ट बंगाल के वेस्ट बंगाल के साथ है बाईस सौ सोलह। अब ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि बांग्लादेश का ज़्यादातर बॉर्डर किसके साथ लगता है, वेस्ट बंगाल के साथ लगता है, तो ये क्वेश्चन बन सकता है। त्रिपुरा होता है आठ सौ पचास छः, त्रिपुरा आठ सौ छप्पन किलोमीटर, उसके बाद मेघालय चार सौ तैंतालीस, असम हो जाएगा दो सौ तिरसठ और मिजोरम हो जाएगा तीन सौ अठारह किलोमीटर के ये आ, मतलब बॉर्डर को टच करता है, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखिएगा चाइना, चाइना चाइना जो है पांच भारतीय स्टेट को टच करता है, जिसमें जम्मू कश्मीर उन्नीस सौ चौवन किलोमीटर, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश दस सौ अस्सी किलोमीटर, यूके देखिएगा चार सौ तिरसठ किलोमीटर, एचपी देखिएगा तीन सौ पैंतालीस और सिक्किम देखिएगा दो सौ बीस किलोमीटर। तो ये हो जाएगा चाइना पांच भारतीय स्टेट को टच करता है। उसके बाद हम देखेंगे पांच और है नेपाल, नेपाल भी पांच भारतीय स्टेट को टच करता है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे यूपी हो जाएगा, बिहार हो जाएगा, उत्तराखंड हो जाएगा, वेस्ट बंगाल हो जाएगा और सिक्किम हो जाएगा। ये यूपी नेपाल पांच भारतीय स्टेट को टच करता है, जिसमें यूपी छः सौ इक्यावन किलोमीटर बॉर्डर शेयर करता है नेपाल के साथ। पांच याद रखिएगा, नेपाल पांच भारतीय स्टेट के साथ है अपना बॉर्डर को साझा करता है। पाकिस्तान देखिएगा, पाकिस्तान चार भारतीय स्टेट के साथ अपना बॉर्डर साझा करता है, जिसमें जम्मू कश्मीर है सबसे ज़्यादा है बाईस बारह सौ बाईस है, राजस्थान ग्यारह सौ सत्तर, गुजरात पाँच सौ छः और पंजाब हो जाएगा चार सौ पच्चीस किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें म्यांमार के बारे में तो म्यांमार भी चार भारतीय स्टेट को टच करता है, जिसमें अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर और नागालैंड, और चार भारतीय स्टेट को टच करता है म्यांमार। और सबसे ज़्यादा अगर देखेंगे तो आंध्र प्रदेश से होगा। चलिए आगे देखिएगा, एक और स्टेट बच गए यहाँ पे भूटान। भूटान भी चार भारतीय स्टेट को टच करता है और अफगानिस्तान केवल एक भारतीय स्टेट को टच करता है, ठीक है। तो जितने भी बॉर्डर से संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते थे एग्जाम में, सभी क्वेश्चन को हमने इस वीडियो में देख लिया। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करके, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग को काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.